अपने परिवार के साथ एक अच्छा जीवन यापन कर पाएं दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जेब में चावल का दाना रख लें आपको मिलेंगे ये चार बहुत बड़े फायदे जो आप सोच भी नहीं सकते कि कैसे जेब में सिर्फ चावल के कुछ दाने रखने से आपका पूरा का पूरा जीवन बदल सकता है लेकिन ये कैसे उप करें वीडियो को लाइक करें कमेंट करें जारे सेदा लोगों में ये वीडियो सेयर करें जिससे की सभी लोग इस वीडियो में दी गई महत पूर्ण जानकारी का पूर्ण लाव उठा सकें दोस्तों चलिए अपने विशे पे हम पुना वापिस आते हैं जोतिस सास्त्र में ऐसे कई उपायों के बारे में बताया गया है दोस्तों जो धन की कमी को दूर करने में मरत करते हैं ऐसे ही चावल को हिंदु धर में बहुत ही सुम माना गया है इसे जेव में रखने से हर तरह के कश्ट दूर हो सकते हैं आईए अब आपको उपाय बताते हैं सम्रिद्धी का प्रतीक जी हाँ चावल को हमेशा से ही बड़ोत्री का प्रतीक माना गया है और इसे सम्रिद्धी के प्रतीक के रूप में माना जाता है ऐसे में जेव में चावल लखने से सम्रिद्धी आती है चावल के दानों को अक्सर सकरात्मक उर्जा यानी की पॉजिटिविटी से जोड़ कर देखा गया है इने पर्स में रखने से आसपास सकरात्मक उर्जा यानी की पॉजिटिविटी बनी रहती है जेब में चावल का एक दाना रखने से जीवने पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ता इससे आर्थिक इस्तिती में भी सुधार आता है जेब में चावल लखने से आर्थिक हानी से बचा जा सकता है इससे फिजूल खर्च भी कम होते हैं ये एक बहतरीन उपाय है दोस्तो यदि आपको भी अब तक ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी अच्छी लग रही है इससे आपके जीवन में खुसाली आ सकती है यही नहीं अगर आपको नौकरी में परमोसन नहीं मिल ला है तो आपको जेब में चावल के दाने जरूर रखने चाहिए इससे आपको जल्दी खुसखबरी मिलेगी हर कोई चाहता है कि मालक्ष्मी के किरपा उन पर बनी रहे ऐसे मैं आपको जेब में चावल के दाने रखने चाहिए इससे मातालक्ष्मी आपसे प्रसन होती है जी हाँ दोस्तो यह सुनने में जरूर एक छोटा सा और सरल उपाई लग रहा होगा जो किये है लेकिन इसका जो अदफुत प्रभाव है वो आपको देखने को मिलेगा कुछी दिनों के भीत यदि आप भी ऐसे ही काम करते हैं जैसे हमने बताया क्योंकि यह रखने से आपके पास पॉजिटिविटी यानि सकरात्मा पूर जा रहेगी जिसके कारण आपको जिस भी छेतर में आप हैं उसका में सफलता मिलेगी और इससे आपके पैसे भी फिजूल खर्च नहीं होंगे और आपको प्रोग्रेस भी देखने को मिले चनुनी ऐसने को मिलेगी यानि से मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक कि लिए जय माता दी धन्यवाद